नमस्कार मित्रों स्वागत है आपका बिगिनर्स पॉइंट शुरुती जैन चैनल पर इस हफते की फैंक्शुई टिप के साथ हम हाजिर हैं इस हफते की टिप है घर के मुख्यद्वार मेंगेट के सामने किसी भी तरह का कोई अवरोधक आपस्टिकल नहीं होना चाहिए घर का मेंगेट घर के अंदर प्रवेश करने वाली एनरजी को बहुती ज़्यादा इंपैक्ट होता है अगर घर के मेंगेट के आगे किसी भी तरह का कोई अवरोधक है आपस्टिकल है तो घर के सभी लोगों को किसी नहीं किसी तरह की परिशानी बनी रहती है गर के मेंगेट के आगे अगर कोई दिवाल है या टेलिफोन का खंबा है या बिजली का खंबा अगर है या गर के मेंगेट के ठीक सामने कोई पेड़ है इन सभी इस्तितिय और परिस्तितियों में घर में रहने वाले सभी व्यक्तियों को किसी न किसी तरह की परिशानी जो की स्वास्थ संबंदी हो सकती है हैल्थ संबंदी हो सकती है या आग घर में लगना या फिर कोट कर चरी का डर हमेशा बना रहता है इस तरह की जो परिशानिया है अगर इन में से कोई चीज में गेट के आगे है किसी भी तरह का अवरोदक है या पेड़ है या टेलीफोन का खंबा है बिजली का खंबा है ऐसी कोई भी चीज जो की घर के मेंगेट के ठीक सामने किसी ने किसी तरह के से अवरुदक के रूप में खड़ी है और आप उन्हें अगर हटा नहीं सकते उस स्तिती में हम आपको एक उपाय बताते हैं इसका उपाय है कि घर के मेंगेट के ठीक उपर एक बगुआ जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहा है एक अस्ट कोणिया मिरर होता है जिसके अंदर एट डिफरेंट एंगल्स होते हैं जिनमें ये मिरर लगा होता है तो ये जो बगुआ है इसे फैंक्शुई की बाशा में हम बगुआ कहते हैं इस बगुआ को घर के में गेट के ठीक उपर लगाएं इस बगुए की मदद से जितनी भी निगेटिव एनरजी हैं वो घर से बाहर की और भागती हैं या घर में किसी भी तरह से प्रवेश नहीं करती हैं तथा जिस तरह से अभी मैंने कुछ देर पहले आपको बताया कि किसी भी तरह का अवरुदर्ख है अगर आप उनको नहीं भी हटा पा रहे हैं तो उस इस्तिती में भी जो परिशानिया हैं जिनकी अभी हमने बात करी उन तभी परिशानियों से बचाव होता रहेगा ध्यान रहे कि अगर घर में या घर के आसपास निकेटिव एनर्जी बहुत है उस इस्तिती में ये बगवा अपने आप तूट जाता है या इसमें दरार पड़ जाती है तो आपको एक चीज़ का विशेश ध्यान हमेशा रखना रहेगा कि जब कभी भी आप ये बगवा लगाएं और उस बगवे को अगर आप तूटावा पाएं या उसमें किसी भी तरह की कोई दरार आपको मिले तो उसे तूरंत बदल दें या फिर उसको हटा दें वहाँ से हटा करके रख दें बगवा बदल देना उचीत होता है जिससे कि ह हमारे घर सुरक्षित रहता है और स्वास संबंदी, फिनेंशल संबंदी, कोट कचरी संबंदी सभी समस्याओं का निवारण होता रहता है इसी तरह से आज की दूसरी टिप है घर के में गेट के दोनों तरफ कुछ सुगंदिद फूलों वाले गंबले हमेशा होना चाहिए अगर ये गंबले घर के में गेट के दोनों तरफ रखे हों तो बहुत ही उत्तम होता है गर के में गेट के दोनों तरफ फूलों के गंबले रखने से घर में रहने वाले सभी लोगों के भाग्य में व्रद्धी होती है पर इन फूल के पेड पोदों को ध्यान रखते समय ये जरूर ध्यान रखे हैं कि ये पेड किसी भी तरह से काटे वाले ना हो इनके अंदर किसी भी तरह के काटे नहीं होना चाहिए तो ऐसे ही पोदे रखें जिनमें फूल हो, सुगंदित पुश्प हो लेकिन उनमें किसी भी तरह से कोई काटे ना हो तो मित्रों इस हफते की यह टिप उमिदे आप सभी को पसंद आई होगी इसी तरह की और टिप लेकर के हम अगले हफते फिर आपके सामने हाजिर होंगे धन्यवाद